नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है नाग पंचमी, यानी कि इस बार का जो महासंयोग बन रहा है सावन के महीने में, ये संयोग कब बन रहा है? ये बन रहा है सोमवार 5 अगस्त को, जिस दिन सोमवार यानी सावन का सोमवार भी है, साथ ही साथ नाग पंचमी का बहुत ही शुभ महासंयोग बन रहा है। ये योग जो है पूरे 20 साल बाद बना है। इसी कारण सोमवार और नाग पंचमी के संयोग को नाग देवता के लिए या उनकी पूजा करने वालों के लिए बहुत विशेष बताया जा रहा है। ख़ास तौर पर अगर आपको आ, काल सर्प दोष है तो इस दिन आप पूजा पाठ करके, या राहु का प्रकोप बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इस दिन पूजा पाठ करके आप जो है अपने जीवन को बहुत ही आसानी से हँसी खुशी के साथ बिता सकते हैं। सोमवार शिव का प्रिय दिन माना गया है। इस इस साल के बाद जो है 21 अगस्त 2023 को ऐसा संयोग फिर से बनेगा जो नाग पंचमी और सोमवार का संयोग कहलाएगा। अब आपको बता देते हैं कि अगर ये संजीवनी महासंयोग जो 20 साल बाद पहली बार बन रहा है, अगर ऐसा होता है तो आप इस दिन नाग पंचमी के दिन जैसे नाग देवता की पूजा की जाती है और ख़ास तौर पर इस दिन अगर पंचमी तिथि, क्योंकि 4 अगस्त शाम छः बजकर चालीस मिनट से शुरू होकर 5 अगस्त दोपहर दो बजकर पचास मिनट तक रहेगी। तो नाग पंचमी पे नाग पूजन का समय जो रहेगा 5 अगस्त सुबह छः से लेकर साढ़े छः बजे तक और 9 बजे से लेकर जो है आप 11 बजे तक कर सकते हैं। तो भाइयों और बहनों, आज मैं आपको बताऊंगी कि नाग पंचमी पर सोमवार का संयोग अरिष्ट योग की शांति के लिए विशेष संयोग बना रहा है। इस दिन शिव जी की पूजा, रुद्राभिषेक पूजन और काल सर्प दोष का पूजन कर कर आप जो है बहुत ही आसानी से अपने जीवन से काल सर्प दोष से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। नाग पूजन में हल्दी का प्रयोग करना बहुत शुभ माना जाता है। नाग देव की पूजा में हल्दी का प्रयोग अवश्य करें। धूप दीप अगरबत्ती से पूजन करें। देवताओं के समान ही मीठा भोग प्रतीक के रूप में उन्हें लगाएं। नारियल अर्पण करें। कई लोग इस दिन जो है कालसर्प की पूजा करते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि पूजन नाग पंचमी को ही किया जाए। जन्म कुंडली में ऐसा दोष होता है जिसे सर्प दोष कहते हैं, काल सर्प दोष कहते हैं। इससे सांप का कोई वो नहीं होता है। हमारे पिछले जन्मों के कर्म, कर्मों के कारण जो है काल सर्प दोष आपकी कुंडली में बनता है। काल सर्प दोष राहु केतु के दोष के कारण बनाया जाता है। राहु का मुख सर्प के समान होता है, इसीलिए इसे सर्प दोष कहा जाता है। तथा विशेष तौर पर सावन के महीने में अगर आप पूजा पाठ करते हैं तो आपको जो है बहुत आसानी से काल सर्प दोष से मुक्ति मिलती है। काल सर्प दोष जो है आपके गुस्से को बढ़ाता है, आपके बनते कार्य रुक जाते हैं, आपके धन के मार्ग हर समय सदैव बंद ही रहते हैं, आपको कई बार इतना चिड़चिड़ापन होता है, मन नहीं लगता है, दोस्ती यारी बहुत जल्दी ख़राब होती है, रिश्तेदारों के सामने अपमान की स्थितियां बनती है तथा घर में भी कई बार जो है आपके गुस्से के कारण तनाव पैदा होता है।
तो काल सर्प दोष के कारण आपके जीवन में सदैव उथल-पुथल बनी रहती है। आपके जो कार्य होते हैं या कई बार ऐसा देखा जाता है जो हमारी प्रिय चीज़ें होती हैं हमसे छिनती हैं। जी हाँ, काल सर्प दोष के कारण ऐसा बहुत देखा जाता है कि हमारे जीवन में हम हमारे पास जितनी भी प्रिय वस्तुएँ होती हैं या कोई प्रिय व्यक्ति होते हैं वो हमसे बिछड़ जाते हैं। तो इस दिन आप जो है 5 अगस्त को नाग पंचमी पर पूजा करें, ख़ास तौर पर नाग देवता की पूजा करें, हल्दी का प्रयोग ज़रूर करें जिससे कि आपके जीवन में जो है सुख शांति बनी रहे। नाग की प्रतिमा की पूजा करें, जीवित नाग की इस दिन पूजा नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखें। कई बार सपेरों के द्वारा पकड़े गए नाग का पूजन जो होता है उन्हें करने से बचना चाहिए, उन्हें कृपया कष्ट ना दे, दूध पिलाने के बहाने या कई बार सामान देने, उन पर जो है आप इस प्रकार का कोई भी कार्य ना करें। आप जाके shivling की पूजा करें, नाग देवता की प्रतिमा की पूजा करें, आपको उससे ज़्यादा ही फल प्राप्त होगा। आप जो है सपेरे द्वारा पकड़े गए नाग जो होते हैं उनका पूजन ना करें। अब क्योंकि सावन का महीना चल रहा है, इसके अलावा सोमवार का दिन है, साथ ही साथ नाग पंचमी, क्योंकि नाग जो है शिव देवता को अति प्रिय माने गए हैं। स्कंद पुराण के अनुसार इस दिन नागों की पूजा करने से भगवान शिव आपकी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करते हैं। हिंदू धर्मशास्त्र के श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को नाग पंचमी बनाई जाएगी। साथ ही साथ आप इस दिन जो है क्या क्या कर सकते हैं, इस दिन अपने दरवाजे के दोनों ओर गोबर से सांप की आकृति बनाएं, धूप पुष्प आदि से इसकी पूजा करें, जिससे आपके काल सर्प दोष या राहु केतु का जो प्रकोप है वो समाप्त हो। क्योंकि गाय का गोबर जो होता है साक्षात लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है, घर की नकारात्मकता को दूर करता है। आप भले छोटा ही ड्रॉ कर लीजिए, राहु केतु से ये जो उपाय है बहुत आसानी से आपको छुटकारा देगा। इसके बाद इंद्राणी देवी की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। दही, दूध, अक्षत और जो है पुष्प, नौवेद आदि से आराधना कर सकते हैं। आप मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। भक्ति भाव से ब्राह्मणों को भोजन कराना बहुत इस दिन आपके लिए फलदायक होगा। ख़ासतौर पर काल सर्प के दोष से जो है छुटकारा जाना पाना चाहते हैं तो इस दिन आपको जो है मीठा भोजन और उसके बाद ही नमकीन भोजन का सेवन करना चाहिए। इस दिन स्पेशली मीठा भोजन घर में ज़रूर बनना चाहिए और इस दिन आप जो है अपने माता पिता का आशीर्वाद भी ज़रूर लें। इस दिन आप क्योंकि कई लोग जो है व्रत भी रखते हैं, अगर आप व्रत रखना चाहते हैं तो इसका संकल्प आप एक दिन पहले यानी 4 अगस्त को ले लेंगे और आप एक समय भोजन कर सकते हैं। पहले मीठा भोजन खाएं, उसके बाद में आप जो है कोई भी नमकीन भोजन को ग्रहण करेंगे। इस दिन आप जो है चंदन का तेल या चंदन जो है shivling पर ज़रूर लगाएं। ऐसा माना जाता है जब हम shivling पर चंदन का लेपन करते हैं तो क्योंकि शेष नाग जो shivling के ऊपर होते हैं, उनके जब वो खुशबू जाती है तो वो बहुत प्रसन्नता फील करते हैं तथा ऐसा माना जाता है जब वो प्रसन्न होते हैं तो हमारे जीवन से जितने भी कालसर्प दोष या आ, कोई भी राहु केतु का प्रकोप होता है वो समाप्त तो होता है। तो इस दिन आप चंदन का तिलक ज़रूर लगाएँ। सावन के पूरे महीने अगर चंदन का तिलक लगा सकते हैं तो बहुत ही शुभ रहेगा, क्योंकि काल सर्प दोष से पीड़ित व्यक्ति को सदैव अपने माथे पर जो है चंदन का तिलक लगा कर रखना चाहिए, जिससे उसकी बुद्धि खराब नहीं होती, उसे भय नहीं लगता है, शत्रुओं का नाश होता है तथा लोग उसकी ओर आकर्षित होने लगते हैं। इसके अलावा आपको एक उपाय और बताती हूँ, क्योंकि बहुत महासंयोग बन रहा है तो आप इस दिन चंदन की माला खरीद लाएँ। एक दिन पहले ही खरीद के ले आएँ, संडे यानी चार अगस्त को लेकर आ जाएँ। उसे साफ जल से, अगर गंगा जल घर पर हो तो गंगा जल छिड़क कर उसे साफ कर कर और लाल कपड़े पे ढाक कर रख दें। इसके बाद आपको क्या करना है, पाँच अगस्त को यानी नाग पंचमी वाले दिन आपको पूरा दिन ओम नमः शिवाय का जाप करना है तथा 108 माला, 108 जो दाने होंगे उसका पूरा जो है आपको नियम से ओम नमः शिवाय का जाप करना है। अब उस दिन आप जब ये कार्य करेंगे तो आपकी जो माला होगी वो जागृत हो जाएगी। साथ ही साथ अब आप इस बात का नियम बनाएं कि आपको डेली ये कार्य करना है। आप केवल यही कार्य करेंगे और चंदन का तिलक अगर अपने माथे पर लगा के रखते हैं, चंदन का नहीं मिलता है तो अष्टगंध लगा सकते हैं आप। और 108 बार जो है ओम नमः शिवाय का जाप, पर माला जो हो आपकी चंदन की होनी चाहिए। लाल चंदन, सफ़ेद चंदन, जिस भी कलर की चंदन की माला आपको प्राप्त हो जाती है, आप उसी चंदन की माला से ये जो है कार्य करें। जब बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है या लगता है कि राहु केतु या कालसर्प का दोष का प्रकोप बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है या काम बहुत बिगड़ रहे हैं, तो हाथों की हथेलियों पे जो है चंदन का तिलक कर लें, ओम नमः शिवाय का जाप करें। आप देखेंगे बहुत ही आसानी से आपका गुस्सा भी शांत हो जाएगा, कार्य बनने लगेंगे। और ख़ास तौर पर किसी विशेष कार्य पर जब आप जा रहे हो तो ये उपाय करके जाएं, आपके जीवन में कभी भी आपको बाधा का जो सामना है नहीं करना पड़ेगा। काल सर्प दोष के लिए काफ़ी पूजाएं भी बताई जाती हैं, काफ़ी बार हम जो है जा नहीं पाते हैं पूजा करने के लिए घर के बाहर या हमारे प्रदेश से बाहर, तो ये दिन आपके लिए बहुत लाभदायक होने वाला है। विशेष तौर पर कालसर्प दोष से अगर पीड़ित हैं, क्योंकि ये जो संयोग है अब 20 साल बाद बनेगा, तो इस संयोग या इस महासंयोग का पूरा पूरा लाभ उठाएं। 5 अगस्त को जो है आपको ये कार्य करना है, जिससे कि आपके जीवन में कभी भी किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि सावन के महीने में जो है विशेष तौर पर आपको और भी कई उपाय ज़रूर करने चाहिए, जिनका वर्णन हम आगे वाले वीडियो में आपसे करेंगे। तथा ये जो दिन है, इस दिन का पूरा पूरा लाभ आप ज़रूर उठाएं। तो जय माता दी दोस्तों, हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।